दो मंजिला ससुराल। रात के बारह बजे जहाँ सब सो रहे होते हैं, वहाँ एक घर से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी। पता नहीं किस कुत्ते ने मुझे काटा था। क्यों पूछ लिया मैंने? गलती हो गई भाभी, मेरा वो इंटेंशन नहीं था। अरे भाई, गलती तो हमारी हुई है, जो तुम पराये लोगों को अपना समझा। ना भाई ना, आज के जमाने में किसी को अपना सोचना ही पाप है। सब आपकी गलती है विकास जी, और कीजिए भाई भाई।
सही कहती हूँ भारती, असली गलती तो मेरी ही हो गई, पर मुझे क्या पता था कि घर को बांधने के चक्कर में मैं इस सपोले को दूध पिला रहा हूँ। हमारा कमरा बहुत बड़ा लग रहा है तुझे तो अपना कमरा बनवा ले, तोड़वा दे पीछे की दीवार और हड़प ले पड़ोसियों की ज़मीन। अपने कमरे के अंदर महल चुनवा ले, मुझे क्या मतलब? पर मेरे कमरे में नज़र मत गड़ा।
अरे क्यों ऐसे कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ रहे हो तुम दोनों? सौरभ भाई है तुम्हारा विकास, अब चुप भी हो जाओ। और सौरभ तू छोटा है ना, मांग ले माफ़ी।
मांग तो रहा हूँ मम्मी, जबकि गलती तो मेरी है ही नहीं। अगर कोई उस माफ़ी को सुनना ही नहीं चाहेगा तो मैं क्या करूँ? कदमों में बिछ जाऊँ क्या?
अरे इस शोर के कारण तो अड़ोसी पड़ोसी भी अपने घर की बत्तियाँ जलाने लगे हैं। किसी ने दरवाजे पर आकर बेल बजा दी तो जो दो पैसे की इज़्ज़त बची थी ना, वो भी चली जाएगी। वृंदा कह रही होती है कि तभी कमरे के अंदर से आवाज़ आती है।
गई इज़्ज़त, गई। बरसों से मेरे बाप दादा ने जो इज़्ज़त कमाई थी लुटवा दी तुम लोगों ने। दिन में लड़ते लड़ते अब अंधेरी रात में भी तुम लोग तमाशा करने लगे हो। अरे भाई, ऐसी क्या कमी पड़ गई? भूखमरी छा गई क्या? या कोई डकैती हो गई घर पर? यहाँ लोग इतना बड़ा बड़ा कांड कर देते हैं और मुँह से चू भी नहीं निकलता। और हमारे घर में देखो, इसी कारण तो हम आज तक एक ही मंजिले मकान में रह गए। सड़क पर रोक रोक कर लोग पूछते हैं मुझसे, क्या बात हो गई शंभू जी? घर में एसी है, पंखा है, फ्रिज है, फिर कैसी भूखमरी छा गई आपके घर में, जो घर से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आती रहती है?
पूरी दुनिया में सब आपको ही क्यों टोक कर बोलते हैं? हाँ, क्योंकि पापा जी आप ना सामने से रिप्लाई नहीं करते। मुझे कोई रोक कर तो बोले, उसकी बोलती ना बंद कर दो तो मेरा नाम भी भारती नहीं। और ये कौन बोल रहा था आपको? वो पिंटू अंकल ना, जिसकी खुद की बहू भागी हुई है।
देख लीजिए आप वृंदा जी, आपके दोनों बेटों की लड़ाई मुस्ताक आ रही है। मैं तो चला जाऊंगा बाबा इस घर से, मुझसे बर्दाश्त नहीं होती ये बातें। दो रोटी खाऊंगा, हरी के गुण गाऊंगा।
ये कहानी शुरू होती है वृंदा के घर से। वृंदा के दो बेटे थे। बड़े बेटे की शादी हो चुकी थी और छोटे बेटे के लिए वृंदा लड़की की तलाश में थी। बहू, आज सौरभ को देखने के लिए लड़की वाले आने वाले हैं, जरा चाय नाश्ते का इंतजाम कर देना। ये सुनते ही गुस्से से भारती अपने कमरे में जाती है और पति से कहती है, तुम यहीं बैठो, पैसों का बस हिसाब करते रहो और मैं यहां से चल बसूंगी।
और मैं तुम्हें जाने दूँगा क्या? अरे क्या हो गया डार्लिंग? क्यों शेर पर सवार हो?
न जाने क्या हो गया है मम्मी जी को। सौरभ की शादी की जिद पकड़ बैठी है। आए दिन किसी न किसी लड़की के परिवार वालों को बुला लेती है। कब तक सौरभ का रिश्ता होने से रोकूँगी मैं? शादी होगी सौरभ की तो उससे मुझे क्या फ़ायदा होगा? क्यों मुझे नौकर की तरह खटवाया जा रहा है यहाँ? कभी इसके लिए खाना बना दो, कभी इसके लिए। लड़की वालों से जो दहेज मिलेगा, उसमें से क्या फूटी कौड़ी भी मिलेगी मुझे? पर लड़की वालों की सेवा मुझसे ऐसे करवाई जाती है। मानो दुल्हन दरवाजे पर सोने की लड़ मेरे ही गले में डालेगी। अरे अब कुछ बोलो भी।
तो रिश्ता तुड़वाना है क्या?
और नहीं तो क्या? हमारा बेटा आठ साल का हो गया है। अभी तक वो आराम से सौरभ के साथ सोता था। अब जब सौरभ की बीवी आ जाएगी तो क्या वो सोने देगी हमारे बच्चे को अपने कमरे में? उसे तो हमारे साथ सोना पड़ेगा ना। और इस छोटे से बिस्तर में हम तीन लोग आएँगे कैसे?
सही बात है। किंग साइज़ के बिस्तर में हम तीन किंग जैसे लोग आएँगे कैसे? अच्छा तुम फ़िक्र मत करो। मैं लड़की वालों का दिमाग ऐसे घुमाऊँगा कि वो मना करके चले जाएँगे।
विकास जब अपनी दुकान जा रहा था, तब रास्ते में इत्तेफाकन लड़की वाले मिल जाते हैं।
भैया, शंभूनाथ जी का घर कहाँ पड़ता है? एड्रेस तो यही का था।
आ, क्या काम है जी आपको उनसे?
वो हम उनके छोटे बेटे को देखने आए
<laughs> अच्छा अच्छा सौरभ को। आपकी बेटी गोद ली हुई है क्या? जो आप ऐसे लड़के से उसकी शादी करना चाहते हैं? एक नंबर का नाकारा निकम्मा लड़का है। खैर मुझे क्या सीधे जाकर बाएँ मुड़ जाइएगा।
ये बोलकर विकास आगे बढ़ जाता है और मान लेता है कि विनोद उल्टे पांव वापस चला जाएगा। कैसी किस्मत है ना पापा मेरी। आज तक जो भी लड़के देखे सबका इमेज बहुत अच्छा था, पर लड़का असल में बुरा निकला और इसका इमेज तो पहले से ही खराब है।
कान भरने वाले बहुत मिलेंगे बेटा। अब यहाँ तक आए हैं तो शंभू जी से मिलकर ही रहूँगा मैं।
और जैसे ही निधि का परिवार शंभू जी के परिवार से मिलता है, खास करके सौरभ से, उन्हें सौरभ पसंद आ जाता है और वहीं निधि और सौरभ का रिश्ता पक्का हो जाता है। और पंद्रह दिन के अंदर अंदर ही दुल्हन बनकर निधि वृंदा के घर आ जाती है। सभी रस्मों के बाद सभी अपने अपने कमरे में चले जाते हैं और रोज की तरह रोहन भी अपने चाचा के कमरे में चला जाता है। आप यहाँ सोते हो बेटा, चाचू के पास?
हाँ मैं तो हमेशा से यही सोता आया हूँ। पर आज से ना यहाँ चाची सोएगी बेटा। अब आप बिग बॉय हो ना, चाचू आपको अपने पास नहीं सुला पाएँगे। अब पापा के पास सो जाओ।
अच्छा तुम यहीं सो जाओ, चाची कहीं और सो जाएगी, है कि नहीं? निधि थप थपाकर रोहन को सुला देती है और जैसे ही वो सोता है, सौरभ उसे अपनी गोद में उठाकर अपनी भाभी के कमरे में सुलाने ले जाता है। रोहन को सौरभ की गोदी में देखकर भारती समझ जाती है कि आज तो उसकी नींद खराब होने वाली है।
माना तुम दोनों के फेरे सुबह ही हो गए थे, पर असल में तो अब पता चल रहा है कि मेरी देवरानी घर पर आई है। आते ही बेचारे मेरे बेटे का कमरा छिन गया। खैर, तुम लोगों की भी तो फ़र्स्ट नाइट है। तुम लोगों को भी प्राइवेसी चाहिए होगी ना? सौरभ, जाओ, फ़िक्र मत करो। रात को बीच में अगर रोहन उठ जाएगा तो मैं संभाल लूँगी। वो क्या है ना, इसे तो मेरे साथ सोने की आदत डालनी ही पड़ेगी। चाचू अब इसका रहा कहाँ?
अब I am so sorry भाभी। वैसे रोहन एक बार सोता है तो रात में फिर जगता नहीं है, बस बीच बीच में बड़बड़ाता है।
ये कहकर सौरभ अपने कमरे में चला जाता है और हो जाता है संग्राम का आगाज़। अगली सुबह निधि साड़ी पहनकर सर ढककर अपने कमरे से बाहर आती है और सभी बड़ों के पैर छूती है। जैसे ही वो भारती के पैर छूने झुकती है तो भारती कहती है, यही तरीका तो होता है, पहले जिठानी को सर चढ़ाने का और फिर ऊपर से नीचे धड़ाम से गिरा देने का।
क्या हो गया भाभी, आप ऐसे क्यों कह रही हैं?
बुरा मत मानना निधि कि तुम्हारी जेठानी तुमसे ऐसा कह रही है। ये एक जेठानी नहीं, एक माँ कह रही है। आज सुबह जब रोहन की आँख खुली तो बेचारा हैरान था कि वो सोया तो चाचू के पास था तो मम्मी के पास आँखें कैसे खुली? बार बार चाचू चाचू किए जा रहा था। बेचारे को दो थप्पड़ मारी मैंने। और फिर मैं करती भी तो क्या, मैं भी तो मजबूर हूँ। कैसे बताऊँ उसे कि चाचू अब तेरा नहीं रहा, वो तो चाची का हो गया है। ये कहकर अपने आँसू पोंछती हुई भारती अपने कमरे में चली जाती है। जहाँ नई बहू के आने से घर में हँसी मज़ाक का माहौल होना चाहिए था, वहाँ पहले ही दिन रोना धोना शुरू हो गया था। कुछ देर बाद ही एक एक कर मुँह दिखाई की रस्म के लिए मेहमान आने शुरू हो जाते हैं।
बहू तो एकदम चाँद का टुकड़ा लेकर आई हो तुम वृंदा, जैसा हमारा सौरभ वैसी हमारी निधि। अब जल्दी जल्दी तुम हमें गुड न्यूज़ दे देना बेटा।
अरे अभी तो हमारी खुद खेलने कूदने की उम्र है आंटी।
क्यों रे, तूने तो बचपन से रोहन को पाला पोसा है, बच्चा पालने का एक्सपीरियंस तो तुझे पहले से ही है।
शुक्र है आंटी जी आपने ये नहीं कह दिया कि सौरभ और निधि ने ही रोहन को जन्म दिया था। अरे दो मिनट बच्चों को अपने पास रख लेने से कोई बच्चा पालना नहीं सीख जाता, है कि नहीं सौरभ? और ऐसे ही आए दिन भारती किसी न किसी बात पर अपनी देवरानी को टॉन्ट मारती रहती। एक रोज रात के खाने के वक्त, ये तुम दोनों ने ठीक किया कि काम आधा आधा बांट लिया। एक वक्त एक बहू सब्ज़ी बनाएगी तो दूसरी रोटी और दूसरे वक्त इसी का उल्टा होगा। <laughs> दिमाग बहुत अच्छा लगाया गया है। वैसे ये आइडिया था किसका?
किसका हो सकता है माँ जी? मैं तो जो अंदर से हूँ वही बाहर हूँ। ये तेरा, ये मेरा, ये हमारा, ये उनका, ये शिक्षा तो नई बहू ही अपने मायके से लेकर आई है मम्मी जी। ये आइडिया ना निधि का था।
तो इसमें कुछ गलत किया क्या भाभी मैंने? मैं नहीं चाहती कि फिर आपको ऐसा लगे कि मैं ज़बरदस्ती आप पर किसी काम का प्रेशर डाल रही हूँ, क्योंकि जब घर में नई बहू आती है तो घूम फिर कर सारी बात नई बहू पर ही आ जाती है।
वो तो दिख ही रहा है किसके आने से क्या हुआ है। आज तक हमारे घर में खाने के वक्त कभी कोई बहस नहीं हुई। और यहाँ देखिए, मम्मी जी और कीजिए अपने छोटे बेटे की शादी अपनी मर्ज़ी से।
हो गया, जिसे जो बोलना था बोल दिया, तो अब खाना शुरू करो।
सभी खाना खाना शुरू करते हैं।
सब्ज़ी में नमक ज़्यादा है नहीं?
और ये आलू तो आधे जले हुए हैं।
मैंने तो सिर्फ रोटियां बनाई हैं, सब्जी भाभी ने बनाई है।
हाँ तो जलेगी ही ना सब्ज़ी, रात भर नींद कहाँ पूरी हो पाती है मेरी। मेरे पति तो ठहरे भोले भंडारी, वो तो कुछ बोलेंगे नहीं, किसी भी हाल में रह लेते हैं, पर मुझसे नहीं होता बर्दाश्त। घर में हमारे हिस्से के नाम का है ही क्या, ये कमरा जिसमें ले देकर एक बिस्तर है। मैं, मेरा पति, मेरा बेटा तीनों वहीं सोते हैं। इतने छोटे से बिस्तर में हम सब कैसे आते हैं बस मैं ही जानती हूँ। तो नींद कहाँ से पूरी होगी मेरी? सब्ज़ी बनाते बनाते आंख लग गई थी तो जल गई सब्ज़ी, जिसे नहीं खाना वो बाहर से मंगवा ले। और इसी तरह रोज किसी न किसी बात पर भारती निधि को ताना देती रहती। एक रात पसीने से लथपथ निधि सौरभ से कहती है,
हाय कितनी गर्मी है सौरभ, ये पंखा चल रहा है या रो रहा है?
ये तो चल ही रहा है बेचारा अपनी स्पीड में। अब 45 डिग्री की गर्मी में इस कमरे को ठंडा करे भी तो कैसे?
तो एसी ले लेते हैं ना। नहीं नहीं अच्छा नहीं लगेगा, मम्मी पापा के कमरे में एसी नहीं है और हम एसी लगवा लेंगे। अच्छा एक काम करते हैं, आ, उनकी ही रूम में एसी लगवा देते हैं और हम भी ना रात को वहीं सो जाया करेंगे।
अगली सुबह निधि अपनी सास से इस बारे में बात करती है। अरे नहीं नहीं बहू, हम क्या करेंगे कमरे में एसी लगवाकर, बुढ़ापे में तो एसी और नुकसान करता है। बार बार एसी में अंदर बाहर करने से शरीर में और दस बीमारियां लग जाती है। मैं तो खुद ही घुटनों के दर्द से परेशान रहती हूँ। अगर एसी लगवा लिया ना तो गठिया होने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। और तूने मुझसे पूछ लिया, इतना कायदा रखा, यही बहुत बड़ी बात है। तू ना अपने कमरे में लगवा ले एसी।
और ये सुनते ही भारती कहती है,
अरे वाह मम्मी जी, मान गए आपको। इस बार की गर्मी में आपको एसी की ज़रूरत महसूस नहीं हो रही, पर जब मेरे कमरे में एसी लगी थी तब तो आपने फौरन टोक दिया था। अरे बहू, क्योंकि उस साल मुझे लू लग गई थी, डॉक्टर ने बोला था ठंड में रहने के लिए।
अपने घर की सारी एक्स्ट्रा खर्च, शंभू और वृंदा की दवाइयों के खर्चे, यहाँ तक कि रोहन की पढ़ाई का खर्च भी सौरभ ही उठाता था। पर वो कभी इस बात को जताता नहीं था। फिर भी हमेशा उसे ताने ही मिलते रहते। धीरे धीरे दिन बीतते जाते हैं। सौरभ और निधि की शादी को दो साल हो जाते हैं और पिछले कितने महीनों से चलता रहा ताना बाना अब गृह कलेश में बदल जाता है। सुबह के सात बजे वृंदा को अपने घर की रसोई से जोर जोर से चिल्लाने की आवाजें आती है।
इतनी गरीब मारी में मेरा पति इतनी मुश्किल से मेरे बेटे के लिए बॉर्नविटा लाता है और तुम घोल घोल कर पी जाती हो।
किसी बच्चे के लिए आया हुआ बॉर्नविटा मैं क्यों पीऊंगी भाभी? मैंने आपको कितनी बार बताया वो बॉर्नविटा नहीं था, मैं ब्लैक कॉफी पी रही थी। वैसे तो हर तीसरे दिन घी आता है और सौरभ जी ही लेकर आते हैं। मैंने तो कभी नहीं पूछा कि घी जा कहाँ रहा है। एक ही रसोई है, घर के लोग ही खा रहे हैं ना, तो किसी के पेट में ही जा रहा होगा। कोई उठाकर नाली में तो बहा कर आएगा नहीं, तो किस बात की कलेश?
तुम्हारे पति के पास नोटों की गड्डियां पड़ी होगी, हमारे पास नहीं है। तुम लोग बहाते होंगे राशन नाली में।
ये दोनों फिर शुरू हो गई।
अपने कमरे से निकलकर वृंदा रसोई में जाती है और अपनी बहू से कहती है,
हो गया अब, इस रोज रोज के कलेश को छोड़ दो तुम दोनों, अपनी अपनी रसोई अलग कर लो। एक वक्त छोटी बहू खाना दे देगी मुझे, एक वक्त तुम दे देना भारती, और अगर ये भी भारी लग रहा है ना तो मत देना।
अब तो घर में दोनों बहुओं की रसोई भी अलग हो गई थी, पर फिर भी भारती को चैन कहाँ था। उसे तो पूरे घर पर अपना अधिकार चाहिए था। एक शाम चीखती हुई भारती रोहन को मारते हुए अपने कमरे से बाहर आती है।
सब तेरी गलती है, तू ना होता तो आज इस घर में इतना कलेश होता ही नहीं।
क्या हो गया भाभी, क्यों जानवरों की तरह मार रही हो इसे?
क्योंकि ये भाग्यहीन है, जवान हो गया है मेरा बेटा, अभी कुछ साल में इसके लिए लड़की देखना शुरू करना होगा, पर यहाँ तो इसका खुद का कमरा ही नहीं है, तो बहू रहेगी कहाँ?
ये क्या कह रही हैं आप, शादी की अभी से फिक्र, बच्चा ही है।
हम्म, तुम्हारा कोई वंश नहीं है ना निधि, तुम्हें किस बात की फिक्र होगी? फिक्र तो मुझे ही होगी। मेरे बेटे की उम्र शादी लायक जो हो गई है।
दस साल कोई उम्र होती है शादी की भाभी, और आपको किसने मना किया है कमरा बनवाने से? आप एक और कमरा बनवा लीजिए रोहन के लिए।
हाँ भाई, मेरे घर तो रेड पड़ रही है, इतने पैसे दबा कर रखे हैं मैंने, हैं? पैसे होते ना तो मैं यहाँ नहीं रहती, इस कलेश में रहने में मुझे मजा नहीं आ रहा है निधि। मैं तो कब का भाड़े के मकान में चली गई होती, पर उनके पास पैसे ही कहाँ है, किसी तरह तो हमारी दाल रोटी चलती है।
और इस तरह भारती निधि को इतने ताने देती है कि वो रोती हुई सौरभ को फोन करके घर बुला लेती है। लड़ाई इतनी बढ़ जाती है कि जिठानी देवरानी के साथ साथ अब दोनों भाइयों में भी बाता-बाती शुरू हो जाती है।
तू बीच में मत बोल सौरभ, तुम गिनकर दो लोग हो और तुम लोगों के पास है हमसे भी बड़ा कमरा, तो तुम्हें तकलीफ क्यों होगी?
ऐसी बात है तो हम लोग रूम आपस में एक्सचेंज कर लेते हैं भैया।
अरे हम क्यों एक्सचेंज करेंगे सौरभ? नहीं बिल्कुल नहीं।
इतना ही बड़ा बनने का शौक है ना तुझे, तो छोड़ दे अपना कमरा और हो जा ऊपर शिफ्ट। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, ये फ्लोर ग्राउंड फ्लोर हो जाएगा। दे दिया मैंने तुझे जमीन, इसके ऊपर फ्लोर उठा ले। पहले पहला मंजिला तेरा, उसके बाद जब जिसकी औकात होगी वो उस हिसाब से ऊपर घर बनाता रहेगा।
ये सुनकर सौरभ निधि का हाथ पकड़े अपने कमरे में आ जाता है।
खाली ज़मीन दी गई है हमें। घर के बने बनाए हिस्से में भैया भाभी रहेंगे। जब उनकी मर्ज़ी आएगी हमें ऊपर से भी हटवा देंगे। ऊपर भी पैसे लगाने से फ़ायदा नहीं है सौरभ। इतना अच्छा किया तुमने सबका, क्या मिला तुम्हें इन सब के बदले? खाली ज़मीन? अरे छत तो छीन ली गई हमारे सर से।
निकाल लो अपना गुस्सा, सब निकाल दो। आज मेरी अच्छाई भी हार गई निधि। सामान पैक करो, हम यहाँ से जा रहे हैं। कमरा क्या, ये घर भी भाई भाभी ही रखे।
सामान लेकर निधि और सौरभ दरवाजे तक आते हैं।
नहीं बेटा, इस घर को छोड़कर मत जा। बड़ी बहू, रोक ले इसे। आज अगर ये मेरा राम इस घर को छोड़कर निकल गया ना तो ये घर बिखर जाएगा। ना वृंदा ना, आज इसे रोक मत, आज नहीं।
और वृंदा का घर दो मंजिला हो ही नहीं पाता। सौरभ निधि को लेकर अपने घर से हमेशा हमेशा के लिए चला जाता है।